प्रिजेश पाठक ने आज रामपूर के जिला अस्पताल में अचानक पहुँच कर ओचक नेरिक्षन किया जिससे जिला अस्पताल में अधिकारियों में हरकंप मच गया ब्रिजेश पाठक ने जिला अस्पताल में कई खामिया पाई जिसमें उन्होंने नाराजगी भी जताई साथ ही अधिकारियों को जल्द बेतर करने के दिशा निर्देश दिये इस मौके पर SPDM के अलावा CMO, CMS के अन्य भाग के अधिकारी मौजूद थे वही कानून मंत्री ब्रिजेश पाठक बिना बताय अचानक जिला अस्पताल पहुंचे जिससे कई बड़े सवाल उठ रहे हैं वही कानून मंत्री ने कहा कि किसी भी प्रकार की लापरवाही बरदाश नहीं की जाएगी वरना होगी कारवाही मरीजों को हर बेहतर सुविधाएं देने के लिए भाश्पा की केंदर सरकार और राज्य सरकार हर संभव प्रियास कर रही है और कर्पी रहेगी किया गया है क्या मामना है तो अस्पताल में हम आज अचानक दिरिक्षण के इसलिए आए कि यहां पर चिकिस्सा सुद्धाओं का क्या हाल चालेज देखने के लिए कुछ आधार भूद दिकते मिली हैं जैसे जो मरीजियों के कम रहे थे वेरिंसी रूम में उसमें फ्लास्टर गिरा हुआ था उसके लिए हमने सुद्धारने के लिए समय दिया है इनको और नेक्स्ट विजिट में सब कुछ ठीक मिलना चाहिए ऐसा हमने से मेस महोदे सिपा है